गड़वा जिला भंड्रिय प्रक्षंड के गलाख जुरी गाम में इस साल हाइविरिट धान कमाकर किसान बहुत पस्ता रहे हैं मैं इस खेत में धनन्जय का लगाया था और हम इसासे साथ लगाया थे कि 5-6 परिवार का खाना हो जाएगा इस ख्याल से लगाया है तो मेरा उपईशा, मेरा मेहनत और मेरा उमिद था साल भर खाएंगे, उस अब ब्यकाच ला गया, बाली तो निकला लेकिन इसके अंदर चावल नहीं है, केवल भूसी है, मैं भर नहीं और किसान भी इसको बता रहे हैं कि हाइब्रीड का धान पहले अब इसका जो पैदवार बहुत नीचे गिरते जा रहा है, इस वर्स ऐसा हुआ कि बहुत से क्रिशक मैयूस है और ग्रश्ती चोपड तो हो ही गया, लेकिन अब हाइब्रीड को नकाने के इच्छा रख रहे हैं, यह वला देहाती का है, हाइब्रीड और इसमें देहाती ध हाइब्रीड को अपेक्छा ते बहुत अच्छा है, लागत भी कम, धान अच्छा तो फैदा इसी में है, और बिल्कुल इसमें कोई रिशर्च है, ना कुछ नहीं, केवल पॉसरवनी ठीक ठाक हुआ, खेत में बहु दिये, प्रोपनी हो गया, धान अच्छा निकल गया, अच्छा थी, देहापी में खंखरी दम नी रहे, मिसला बालों भी मर गलाद, फिर खंखरीों भी पोसदे लाद, बढ़ियों में कावा थी, सब की दिबली केट आवा थी, कि किल से बिहाना, मैं और औरोक किसान का वो इलपक्ष है, ऐसा कि अब हाइबरिट को खेत में नहीं लगाया जाए, जो बने सो, जो घर में दिहाती धान है, उसी को लगाया जाए, मैं तो उसी को बहतर मानता हूँ, मैं आरगेन किरकेटा, भन्रिया प्रखंड, इंदिया अनहाट के लिए,